इस वीडियो में दोस्तों हम प्रॉपर्टीज ओफ प्रोग्रेसिव वेव के बारे में बात करेंगे ठीक है लास्ट वीडियो में दोस्तों प्रोग्रेसिव वेव क्या होती है इसके बारे में हम अल्रेडी बात कर चुके हैं कोई भी वेव अगर आपको ट्रैवल करती हुई दिख रही है तो उसको आप Progressive wave बोल सकते हो तो Progressive wave एक traveling wave होती है ठीक है तो Progressive wave को और अच्छे से तरीके से समझने के लिए दोस्तों हमें यहां पर properties of Progressive wave को अच्छे से समझना होगा जिसमें से पहली property हम यहां पर देखेंगे सबसे पहले read करेंगे दोस्तों क्या है तो यहाँपर फिर नीचे फिर यहांपर तो यहांपर क्या होजाएकक भी टो और यह पर्सटाम के साथ साथ आधर ट्रैवल करना करेंगा और आपने एक पार यहांपर जटका दीया वया तो 21 माला त्रच होंगी अगर अब बात करते हैं property के बारे में फिर से एक बारे करें दोस्तों इस particle in a medium executes the same type of vibration तो हर एक particle इस medium मतलब क्या है string यहाँ पर तो इस medium के उपर का हर एक particle चाहे वो यह particle हो A चाहे वो यह B particle हो चाहे वो C particle हो कोई भी particle एक ही तरीके की vibration करेगा मतलब एक ही तरीके की motion करेगा जैसे कि यहाँ पर देखे दोस्तों आपने यहाँ पर एक particle को क्या किया है अपने इस particle को जैसे मूग किया है वैसे ही यह particle मूग रहेगा तो जब यह कॉपी करते हैं हर एक पार्टिकल हमें कुछ इस तरीके की मोशन देखने को मिलती है जिसको हम प्रोग्रेसिव वेव बोलते हैं तो पहली प्रोपर्टि क्या है हर एक पार्टिकल सेम टाइप की वाइब्रेशन करेगा उसके आगे क्या लिखावाई देखे दोस्तों हर एक पार्टिकल इस मीडियम के उपर का SHM कर रहा है अब बाउट देर में पूजिशन तो यह में पूजिशन है यह पार्टिकल पहले है यहाँ पे जाता है फिर यहाँ पे तो यह पर्टिकल जो है एसे छो कर रहा है गजैज़ कि ऽंधी यह थरिकल करेवा और ये mean position है उसकी, ये mean position है, ठीक है mean position के about हर एक particle SHM कर रहा है, दूसरी property क्या है देखें दोस्तों यहाँ पर all vibrating particles of the medium have same amplitude, same time period and same frequency, मतलब हर एक particle चाहे हो A हो B हो C हो या कोई भी एक particle हो, उनकी amplitude सेम होगी, amplitude मतलब यहाँ पर amplitude क्या होते थी, ये mean position से उसका maximum displacement, इसको हम amplitude बोलते तो यहाँ पर mean position से उसका maximum displacement है, ये देखें, ये mean position है, mean position से ये maximum displacement, ये maximum displacement है, ये यहाँ पर maximum displacement है, तो हर एक particle का maximum displacement है, amplitude है, वो same है, ऐसा कोई एक particle नहीं जिसकी amplitude अलग हो, ठीक है, दूसरा दूस्तों यहाँ पर क्या है, ये जो time period है, हर एक particle का, time period किसे बोलते हैं, एक particle को, लगता है इसको से हि yap लिए कंपलीट करने में जितना टाइंद घ्रक्वेंची बोलें टाहंगे ही से से सेदाट वरेह परीपार्टी से यूण हो गर्लेहेग है थे मुण दिस के बारे में इससे किरेंगे व्रॉप्क करता हुप पर फोर्थ प्रोपर्टी के है देखिए इच पार्टिकल कमस तू रेस्ट मोमेंटर इलिए वाइल इसको समझने के लिए हम यहाँ पर देखते हैं यह यह सेचेम कर रहा है तो क्या यह पार्टिकल बीच में रेस्ट में आता है कहां पर नहीं लेकिन यह देखिए जब एक्स्रीम पोजिशन पर जाता है यहाँ पर इसकी जो स्पीड है वो जीरो हो जाती है यहाँ पर इसकी वेलोसिटी यह स्पीड वो जीरो होता है ठीक है यहाँ पर यह थोड़ी दिर के लिए रूप जाता है और जब यह mean position को pass करने वाला होता है यहाँ पे इसकी speed maximum होती है तो यह SHM कर रहा है यह भी particle SHM कर रहा है तो यह दोनो properties इसे भी क्या हो सकती है इसे भी आप apply कर सकते हो तो कोई भी एक particle permanently rest में नहीं रहता है अगर wave travel कर रही है तो कोई भी एक particle permanently rest में नहीं रहता है लेकिन extreme point पे यह extreme point है यह extreme point है यहाँ पर देखिए extreme point है यह extreme point है extreme point पे momentarily मतलब बहुत ही short time के लिए वो rest में आता है इसकी यहाँ पे velocity 0 होती है यह fourth property है और fifth property क्या है दोस्तों यहाँ पर यह जो particle है इसकी velocity maximum कब होगी जब यह mean position को क्रोस कर रहा होगा यह big property है जैसे यह particle की velocity maximum कहां पे है mean position पे वैसे ही यह particle की velocity maximum कब होगी mean position पे होगी ठीक है तो अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम six property के बारे में property number six क्या है देखिए during the propagation of wave energy is transferred along the wave there is no transfer of matter मतलब जब यह wave travel कर रही है matter मतलब particle travel नहीं करेगा देखिए यह particle यहाँ पर ही है यह यहाँ पर है ठीक है उसके बाद यह यहाँ पर है मतलब यह ऐसे motion कर रहा है particle travel नहीं कर रहा है energy travel कर रही है matter travel नहीं कर रहा है matter वही पर है मतलब यह देखे यह particle जो है यहाँ पर इसको हम दी बोलेंगे यह particle यही रहने वाला है ठीक है यह आगे नहीं जाएगा matter travel नहीं करेगा energy travel करेगी ठीक है अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे property number 7 the wave propagates through the medium with a certain velocity तो यह wave जो propagate कर रही है ट्रावल कर रही है medium के तुरू इसकी कुछ velocity होती है और यह जो velocity होती है यह depend करती है आगे बढ़िये देखे this velocity depends upon the properties of medium मतलब यह velocity इस material medium जो है यहाँ पर medium क्या है string है इस string के property के उपर depend करेगी मतलब अगर यहाँ पर मोटी रसी है तो velocity कम होगी यह धीरे travel करेगी अगर यहाँ पर पतली रसी है तो यह fast travel करेगी अगर इस रसी के अंदर का tension ज़्यादा है तो यह fast travel करेगी tension कम है तो यह slow travel करेगी इसके बार में हम बाद में बात करने वाले लेकिन एक बात आपको समझने है कि यह जो speed है यह speed क्या होगी इस medium के properties के उपर depend करती है जैसे आप दूसरी तरीके से अगर आपको समझना होगा तो sound भी एक wave है progressive wave sound की जो speed है वो air के property पर depend करेगी न तो air का temperature अगर ज़्यादा है तो speed कम होगी और air का temperature अगर कम है तो speed ज़्यादा होगी तो यह air के properties के उपर depend करेगी थीक है property नमबर 8 और 9 अल्रीडियमें लास्ट विडियो में आपको समझा चुका हूँ 8 नमबर की property क्या के थी कि progressive wave की दो टाइपस है पहली transverse wave दूसरी longitudinal wave transverse wave है जहाँ पालिटिकल ऐसे displacement करता है वेलोसिटेस है और दूसरा longitudinal wave का मतलब है velocity और जो displacement है वो same direction में होगा ठीक है और 9 नमबर की जो property है वो बताती है कि transverse wave क्या होती है longitudinal wave क्या होती है इसको हम लास्ट विडियो में देख चुके है अब बात करते हैं दूस्तों यहाँ पर property number 10 के बारे में तेन नमबर की property क्या कहती थी तो तेन नमबर की property कहती है transverse wave जो है मतलब wave in string यह सिर्फ solid के अंदर से travel कर सकती है can propagate through solid only यह liquid और gases के अंदर से travel नहीं कर सकती और longitudinal wave मतलब sound sound जो होती है दोस्तों यह solid के अंदर से भी travel करती है और fluid मतलब liquid और gases के अंदर से भी travel कर सकती है पानी के अंदर से gases के अंदर से solid के दिवार के अंदर से sound travel कर सकता है लेकिन transverse wave सिर्फ solid के अंदर से travel करता है तो यहाँ पे एक doubt आ सकता है आपको की एक liquid है और इस liquid के अंदर आपने drop किया एक पत्तर सपोर्ज तो यहाँ पे क्या होता है यहाँ पे एक wave generate होती है तो आप बोलोगी कि यह तो transverse wave है यह तो transverse wave है हाँ सही है यह देखिए particle कुछ इस तरीके से displacement कर रहा है तो यह transverse wave है 100% transverse wave है लेकिन यह liquid के अंदर से travel नहीं कर रही है liquid के surface के उपर travel कर रही है जैसे कि आपको पता है दोस्तो liquid का जो surface होता है surface tension आपने पढ़ा है तो liquid का surface जो है यह under tension होता है यह tension कुछ इस तरीके से होता है ठीक है तो यहाँ पे यह string भी tension में होती है on the liquid surface but it cannot propagate through the liquids ठीक है यह आपको समझाना था अब बढ़ते आगे दोस्तो बात करते हैं property number 3 के बारे में 3 number के property क्या करें देखे आपको the phase changes from one particle to another particle phase क्या होता है दोस्तो यह phase होता है state of oscillation phase होता है state of oscillation या state of vibration कि state में है vibration के particle in अड्य आपको यहां का particle क्या होगा नीचे जाने होला है तो यह ने का लिए सभीकल वे को बंडा है कि एक इन दो पॉलन गयुपर जा है वैस इनका state of oscillation उधाने हले इंचे आरा उत लिए कि दो metals can —aldohl Republic भी अपनुत। आने वाला है यह particle भी आप नीचे आने वाला है मतलब यह particle एक जैसे ही vibrerate करेंगे मतलब यह same state में होंगे तो इनका faith same है हम बोल सकते है यह particle उपर जा रहा है यह particle उपर जाने वाला है अब तो यह दो particles same state में हम ऐसे बोल सकते है ठीक है यहाँ पर अगर देखो के तो यह particle और यह particle यह दोनों भी same state में हैं लेकिन यहाँ के सब particles जो है वो अलग-अलग state में होंगे ठीक है यह आपको बताना चाहते है प्रॉपर्टी नमबर 3 अब हमें यहाँ पर दोस्तो एक दो definitions देखने हैं ताकि हम अगला पार्ट समझ सके हैं जिसमें से पहली definition है wavelength क्या होती है wavelength को समझने के लिए आपको time period पता होना जोड़े time period क्या होता है दोस्तों कोई भी एक particle हो कोई भी एक particle हम यहाँ पर देखते हैं यह particle इस particle को एक oscillation complete करने में जितना time लगता है उसको हम time period बोलते हैं ठीक है तो जब आपने इसको य एक बार इसको ऐसे move किया तो आपको एक pulse दिखेगी दो बार move किया तो क्या होगा आपको दूसरी pulse दिखेगी यहाँ पर यह pulse आगे चली जाएगी यहाँ पर दूसरी pulse जनरेट होगी ठीक है तीन बार अगर आपने ऐसे move किया तो यहाँ पर आपको तीन pulses दिखेंगे ओके तो wavelength लैमडा लेटर से दिखाए जाता है दोस्तों यह wavelength होता क्या है सबसे पहले हम देखते हैं उसकी definition So it is distance travel by wave in one time period देखें आपने यहाँ पर एक बार पकड़ा इसको ऐसे और एक बार जटका दिया ठीक है तो wave ने कितना distance travel किया? wave ने इतना distance travel किया मतलब आपने एक बार oscillate किया मतलब एक time period हुआ है तो एक time period में wave ने इतना distance travel किया आपने दो बार इसको oscillate किया मतलब दो time period में wave ने इतना distance travel किया यहाँ से यहाँ तर ठीक है तो एक time period में wave ने जितना distance travel किया है इतना distance travel किया ना इस distance को दोस्तों wavelength बोला जाता है तो यह तो एक definition हुई दूसरी definition आप लिख सकते हो जो आपके textbook में दी हुई है So it is distance between two particles which are in the same phase ठीक है तो wavelength क्या होता है एसे दो यहाँ पर देखें two consecutive particles बोलना चाहिए था two consecutive मतलब पास-पास के जो दो particles हैं जो same state में same phase में हैं ठीक है पार्टिकल यह दो पार्टिकल जो पास-पास के हैं यह same phase में हैं यह same तरीके से motion करेंगे यह पार्टिकल और यह पार्टिकल यह दोनों भी पार्टिकल अब नीचे आने वाले हैं तो यह same state में है तो इन दोनों के बीच का जो distance है इसको आप wavelength बोल सकते हो तो इन दोनों के बीच का जो distance है उसको आप बोल सकते हो wavelength अब दोस्तो एक और गंसेप्ट आप यहां पर पढ़ना है जिसका नाम है wave velocity wave velocity ठीक है तो किसी भी चीज़ की velocity निकालने तो velocity का formula क्या होता है it is displacement divided by time ठीक है तो अगर हम यहां पर time consider करेंगे दोस्तो time period one time period अगर हम यहां पर time consider करते हैं तो नीचे तो होगा देखे वी is equal to क्या मिलेगा आपको नीचे तो मिलेगा यहां पर आपको time period T लेकिन एक time period में wave ने कितना displacement किया है lambda so displacement lambda होगा है time कितना है T so V is equal to lambda upon T अगर हमें दोस्तो time period और frequency के बीच का relation पता है so time period is equal to one by frequency आपको पता है तो frequency क्या होगी it will be equal to one by time period तो यहां पर one by time period की जगर अगर आपने यहां पर देखे frequency पुट किया तो V is equal to क्या मिलेगा आपको V is equal to मिलेगा आपको यहां पे n lambda तो V निकालने का तरीका अगर आपको time period पता है तो यह formula यूज कीजिए अगर आपको यहां पे frequency पता है तो आप यह formula यूज कर सकते हो अब दोस्तो एक और concept है यहां पर हमें बढ़ना है जिसका नाम है equation of progressive wave तो equation of progressive wave निकलना है दोस्तो मतलब आपको किसी भी एक particle का string के उपर का किसी भी एक particle के उपर का मान लेत हम यहां पर तो इस particle के displacement का equation आपको लिखना है ठीक है उसी को हम बोलेंगे equation of progressive wave तो दोस्तो SHM में हमने देखा था तो कोई भी एक particle है जो देखिया SHM कर रहा है इसे तो इसके displacement का equation हम कैसे लिखते थे x is equal to a sin omega t अगर इसने mean position से अपनी motion को start किया तो हम ऐसे लिखते थे ठीक अपर जो पर्टिकल है मान लेते हैं आपने क्या किया है इसको SMU किया है ठीक है तो यह पर्टिकल कैसे मुग कर रहा है यह पार्टिकल है से यह से चेंब कर रहा है तो इस पर्टिकल के displacement का equation क्या होगा यह इसी तरीक से होगा क्या होगा दोस्तों यह यह वाई इस इक्वल यहां पर यह होगी ओमेगा क्या होता है एंगुलर फिक्वेंसी यह निकालने का तरीका क्या है टू पाई रिवाइड पाई टी है ओके और टी मतलब किस टाइम पर आपको निकालना है displacement वो टाइम कॉप क्या है आपको यहां पर पूट करना है ठीक है तो यह दो equation हुआ दो वेव इस टाइरेक्शन में ट्रैवल कर रही है तो अलग equation वेव इस टाइरेक्शन में ट्रैवल कर रही है तो अलग equation अब देखिए दोस्तों वेव इस टाइरेक्शन में ट्रैवल कर रही है मतलब velocity इस टाइरेक्शन में है तो इस पार्टिकल का displacement जो है उसको निकालने का equation होगा a sin omega t अगर इदर जा रहा है तो आपको यहाँ पर minus k x यूज़ करना है ठीक है यहाँ पता है आपको omega पता है यह k क्या चीज़ है तो यह k है दोस्तो वेव नमबर जो की निकाला जाता है k is equal to 2 pi divided by lambda से lambda मतलब यहाँ पर होगी wavelength ठीक है यह wavelength यहाँ से यहाँ तरका distance ठीक है तो यहाँ पर minus sign यूज़ करना है अगर wave इस direction में travel कर रही है तो minus sign is used if the wave is traveling along positive x-axis and if the wave is traveling along negative x-axis what will happen you will have to use here y is equal to a sin omega t plus kx ठीक है यह क्या होगा if the wave is traveling along negative x-axis ठीक है if the wave is traveling along negative x-axis मतलब वेव अगर इदर जा रही है तो यह formula यूज़ करना है आपको वेव अगर इदर जा रही है तो आपको यह formula यूज़ करना है इसी को बोलते हैं दोस्तो equation of progressive wave यह general equation है यह आप किसी भी particle के लिए use कर सकते हो कोई भी particle हो यह particle हो यह particle हो या फिर आप इस particle के लिए भी यह equation use कर सकते हो इस पार्टिकल का equation तो आपने यहाँ पे लिखा हुआ है लेकिन यह भी equation उसे apply कर सकते हो आप देखें यहाँ पे x की value कितने है अब से लिए उडियो में दन्याँ